सबी दोस्तों को नमस्कार दोस्तों आज इस एपीशोर में मैं आपको जब हार कट काट के बताऊंगा जिसको लोग सदरी भी बोलते हैं बंदी भी बोलते हैं जैकेट भी बोलते हैं दोस्तों कुछ नम ऐसे हुते हैं जो चाती से पेट ज़्यादा होता हैं सोअरी बहुत ज्यादा हुलते हैं इनंच नेचरल हैं props आगर सबलते हैं यह ऐसे ही एक नाप पे मैं आपको यह जवार कट काट के बताऊंगा आप इस एपी शोड को ध्यान से देखना पूरा देखना आसानी से आपकी सुमय में आ जाएगा तो चलिए एपी शोड चुरू करते हैं जैकेट की कटिंग शुरू करते हैं सबसे पहले इसका नाप दिख ल चार इंच पेट इसका हम ज्यादा रखेंगे ब्याली स्पेट अठारा तीरा और इसका गला 16 इंचिस का गला रखेंगे यह मेजरमेंट हमने लिख लिया इसी मेजरमेंट पे हम यह सदरी काटेंगे यह हम बैक में बिना जोड की सदरी काटेंगे जो छाती से ज्यादा पेट हो उसको आप बिना जोड की बैक काटिए एक एपिशोर मैंने जोड की बैक भी काटना बताया था और बिना जोड की भी तो इसमें हम बिना जोड की बैक काटेंगे सबसे पहले बैक काटेंगे तो ये एक ये एक इंच उपर छोड़के एक निशाना दा लेजिए और ये बिरा जोड़की होगी अब इसकी लंबाई है अठाई सिंच ये पूरी लंबाई लेंगे हम अठाई सिंच ये पूरी लंबाई लेंगे अब इसका 38 इंच तो इसका वन फोर्थ आर्मोल कितना हुआ साड़े लो हम इसमें आर्मोल आदा इंच ज्यादा लेगे 10 इंच क्योंकि यह जैकेट है जितना बड़ा रहेगा उतना ही इजी रहेगा पहनने में आसान रहेगा आप इसका साड़े नो भी ले सकते हैं लेकिन अगर आदा इंच ज्यादा ले लेते हैं पेट वाला है आदा इंच ज्यादा ले लेते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है आदा इंच से ज्यादा नहीं लेना ये इसका लंबाई अर्मोल का निशान होगा 10 इंच गे-डाबी के देड़े इंच इसका पेट का निशान हो गया मिद्धर से लगा सकते हैं ऐसके यह टारा है यह का आऊ इंच के लाए अब इंच जाल से लगाए चाइं एक ही बात है अब इसका गला 16, 16 इंच गले का पाचमा हिस्सा कितना होया, पास्ति ये 15, 3, 7, 3 के करीब, इसका गले का निशान हो गया, ये किन्स हम ठीक का निशान लगाएंगे, और ये खमारा ये टीक हो गया, ये खमारी टीक हो गई, आप इस निशान से थोड़ा सा नीचे उपर ना ले इस से थोड़ा नीचे ही ले LEGI इस निशान से इस निशान में भी आप निशान लगाएंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है अब इसका 13 है 18 इंच तो 18 का ये कितना हो गया 9 इंच ये 9 और आदा इंच का मार्जन यानी 1.5 ये 1.5 इसमें आप मार्जन ना भी रखे तो भी कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि इसमें बाजू तो चड़ने नहीं होती और सोल्डर पे अगर मार्जन आप ना भी रखेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है मैं आपको बिना मार्जन कहीं बताता हूं ये 13,18 है तो ये 9 इंच ये 9 इंच आप रखे और यहां से हमने डाउन करना है देखिए ये सोल्डर डाउन वाली है पेट ज्यादा है 4 इंच तो इसका हम सोल्डर डाउन वाली काटेंगे तो सोल्डर डाउन हमें कित्रा करना है ये जो हमारी टीक है ये जो हमारी टीक है इससे हमने धाई इंच सोल्डर डाउन करना है ये देखिए यहां आप सोल्डर डाउन का पहले निशान लगाई है और उसको फेर यहां लगाई है ये धाई इंच हमने यहां से सोल्डर डाउन करना है अब इसको निशान लगा लि इसमें दबाव भी रख सकते हैं, और दबाव नहीं भी रखेंगे, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, अब इसको हम यहाँ से, इस शेफ में, अब यहाँ से हमने सोल्डर लिया है, 9 इंच, अब क्रोस बैक इसकी कितनी लेंगे, एक इंच कम, यह 8 इंच इसकी क्रोस बैक होगी, क्रोस बैक का का की निशान लगा जयते हैं, यह इसी सेफ में हमने, क्रोस बैक का निशान लगाना है, यह इसी सेफ में, अब इसकी, छाती है 38, 48 का 1 फोर्ध कितना हो गया, 9 इंच, वाधन की, 6 इंच, यह 3 इंच, प्लस एक इंच का, हम इसमें दबाव रखेंगे, माधन अ पेट कीतना है बैयालीस का वन फोर्ट कीतना हो गया साड़े-दस ये साड़े-दस और एक इंच का मार्जन इसका पेट ज्यादा है इसलिए हिप का मेजर्मेंट लेने की ज़रूरत नहीं है अब हम यह जो यहां का जो निशान है यह जो निशान है इसी सेफ में लगाएंगे इस सेफ में या इस सेफ में लगाएंगे यह देखिए यह ऐसे लगाएंगे यहां यह साड़े दस है साड़े दस का ही यह निशान लगाईए और एक इंच यह सेफ यह हमने स्केर से भी लगा सकते हैं पट्टी से भी लगा सकते हैं आपने सीधा लगाना है तो स्केर से ही जो यह आपका अब जापका बैक का निशान हो गया और यह आपका मुड़ा हो गया बैक का जापका मुड़ा हो गया अब मैं इसको काड़ देता हूं और यह देखे मैंने यहां पर टीक जो है ना यह इस निशान के निचले बाग से शुरू की है यह जो टीक काटी है यह निचले बाग पर काटी है यह इसकी बाग बैक कट गी अब मैं इसका सामना काटूंगा फ्रंट काटूंगा यह बैक के निशान उफा लेते हैं सबसे पहले निशान को प्रीट लगा लेते हैं कि यह निशान हमने कमक्रीट लगा लिए अब हम इसकी यह एक इंच लंबाई ज्यादा रखेंगे सामने की वैक से तो इसको हम कि यह ऐसे सीधी लगा लेते हैं यह सीधा कर लिया और आदा इंच का एक हम यह निशान लगाएंगे इस निशान पर हमने कटिंग करनी हैं दोस्तों आज बस इकनाई बाकी जवार कटकी कटिंग मैं आगले आपिशोर में आपको बताँगा झाल